Hello everyone, welcome you all in my new video. So अभी हम 2016 का क्वेश्चन पेपर पिक कर रहे हैं और हम फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, double entry system was introduced in. Double entry system कहाँ पे इंट्रोड्यूस हुई थी? इंडिया में, इटली में, इंग्लैंड में या नन ऑफ these? तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट है, इटली में इंट्रोड्यूस हुई थी सबसे पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when two or more firms combine with each other it is called. जब दो या इससे ज़्यादा फर्म्स एक साथ में जोड़ दी जाती हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं amalgamation. Option A is correct. Next question है, Gautam, Gautam and Mahavir are partners in a firm. The ratio, उनका रेशियो क्या है? Five is to three. They admitted Naveen, उन्होंने नवीन को एडमिट किया एज अ पार्टनर और उसको कितना दे रहे हैं? वन फिफ्थ शेयर दे रहे हैं। The new profit sharing ratio of partners will be, तो उनका जो नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होगा वो क्या होगा? तो इसके लिए पहले हम देख लेते हैं कि उसका वन फिफ्थ हो गया, नवीन का हो गया वन फिफ्थ, तो अब रिमेनिंग कितना हुआ? वन फिफ्थ चला गया तो फोर फिफ्थ बचा। तो फोर फिफ्थ में से जो गौतम का रेशियो होगा, बचा कितना? फोर फिफ्थ, इसमें से गौतम को मिलेगा five by eight, it means one by two, half मिलेगा इसको। उसके बाद हम देख लेते हैं कि महावीर को कितना मिलेगा। महावीर को मिलेगा फोर बाय फाइव का थ्री बाय एट, क्योंकि उसका जो रेशियो है थ्री है, तो ये कैंसिल हो जाएगा और ये आएगा थ्री बाय टेन। तो इसको इक्वल करने के लिए हमें वन बाय टू को फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो गौतम का जो शेयर है, गौतम का शेयर हो जाएगा फाइव बाय टेन, महावीर का शेयर है थ्री बाय टेन और नवीन का वन फिफ्थ शेयर था, इसको इक्वल करने के लिए हम टू बाय टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नवीन का शेयर हो जाएगा टू बाय टेन। तो इनका रेशियो क्या आया? इनका रेशियो आया five is to three is to two. तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट है, five is to two three is to two, option B is correct. Next question है, who said profit is the gift of risk. किसने कहा है कि प्रॉफिट रिस्क का गिफ्ट, यानी कि रिस्क लेने का गिफ्ट हमें मिलता है प्रॉफिट? तो ये कहा है प्रोफेसर थॉमस ने। Option B is correct. Next question देख लेते हैं, profit sharing ratio of A, B and C is five is to three is to two. On B retirement the new profit sharing ratio of A and C will be, यानी कि बी रिटायर हो गया है तो बी का रेशियो हम बीच में से निकाल देंगे तो फाइव इज टू टू बचा। Option C is correct. Next question है, which form of business organisation is for secrecy. इसमें से कौन सी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है जो सीक्रेसी के लिए, यानी कि बातों को सीक्रेट रखने के लिए आ, बेस्ट है? तो इसके लिए सोल ट्रेड बेस्ट है, क्योंकि उसमें कोई भी डॉक्यूमेंट्स हमें पब्लिश नहीं करने पड़ते। कंपनी में पब्लिश करने पड़ते हैं, पार्टनरशिप में पार्टनर्स को एक दूसरे से अपनी सारी चीज़ें शेयर करनी पड़ती है, और same applies with the cooperative company. Next question है, goodwill of the share of retiring partner will be debited in the capital accounts of remaining partner in dash ratio. जो गुडविल है रिटायरिंग पार्टनर की वो डेबिट की जाएगी, अ, रिमेनिंग पार्टनर्स की कौन से रेशियो में, सेक्रीफाइसिंग, गेनिंग, ओल्ड या न्यू। तो वो जिस रेशियो में गेन कर रहे हैं उसमें उनको गुडविल उसको देनी पड़ेगी, तो option B is correct. Next question है, on, on the dissolution of partnership firm on transfer of assets the realisation account is. जब हम असेट्स को रियलाइजेशन में ट्रांसफर करते हैं तो क्या करते हैं, डेबिट करते हैं, क्रेडिट करते हैं या दोनों करते हैं? तो जब हम ट्रांसफर करते हैं असेट्स को तो उसको डेबिट कर देते हैं, option A is correct. Next है, on amount due at allotment the share allotment account is. जब अकाउंट, अ, अमाउंट अलॉटमेंट का अमाउंट ड्यू होता है तो शेयर अलॉटमेंट अकाउंट को क्या करते हैं, डेबिट करते हैं, क्रेडिट करते हैं या दोनों करते हैं? तो शेयर अलॉटमेंट अकाउंट को डेबिट करते हैं और शेयर कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करते हैं। Option A is correct. Next है, on receiving first call money the bank account is. जब हमें फर्स्ट कॉल मनी मिल रही है तो बैंक अकाउंट क्या होगा, डेबिट होगा, क्रेडिट होगा, क्या होगा? तो मनी मिल रही है तो कैश बढ़ रहा है या बैंक में बैलेंस बढ़ रहा है तो वो डेबिट हो जाएगा। Option A is correct. Next question है, on forfeiture of share share capital account is. जब शेयर को फॉरफीचर किया जाता है तो शेयर कैपिटल अकाउंट को क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं, डेबिट करते हैं या बोथ करते हैं? तो शेयर कैपिटल अकाउंट को डेबिट कर देते हैं क्योंकि हमारी उतनी शेयर कैपिटल हमें नहीं मिल रही है। नेक्स्ट है, in case of share forfeiture share forfeiture account is credited with. जब शेयर को फॉरफीचर किया जाता है तो शेयर फॉरफीचर अकाउंट को कौन से अमाउंट से क्रेडिट किया जाता है? तो जो मनी हमें रिसीव हो, हो चुकी होती है उससे इसको क्रेडिट करते हैं। Option A is correct. Next है, after the issue of forfeited shares the balance of share forfeiture money is transfer to. जब हम फॉरफिटेड शेयर्स जो हैं उनको हम दोबारा से इशू कर रहे हैं तो जो बैलेंस है फॉरफीचर मनी का उसको हम कहाँ ट्रांसफ़र करते हैं? तो ऐसी मनी को हम ट्रांसफ़र करते हैं कैपिटल रिजर्व में, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ram has 50 shares of rupees 100 each. ठीक है, राम के पास 50 शेयर्स हैं, 100 each. On the, on the shares rupees 80 per share has been received. इस पे 80 रुपीज़ रिसीव हो चुके हैं। At the non receiving of final call money the shares were forfeited. इस पे फाइनल कॉल कितनी बची, 20 रुपीज़ की बची, इट मीन्स इस पे 20 रुपीज़ हमें नहीं रिसीव हुआ तो इनको फॉरफिटेड कर दिया गया। In this condition the share forfeiture account will be credited by. तो शेयर फॉरफीचर अकाउंट में कितना अमाउंट क्रेडिट करेंगे? तो हमें 80 रुपीज़ पर शेयर रिसीव हुए हैं और 50 शेयर्स हैं, तो हम 80 को 50 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा 4000। तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट होगा।
नेक्स्ट है if share of face value rupees hundred, actually ये रुपीज़ टेन है, ये बाय मिस्टेक ये लिखा हुआ है, सोल्ड एट रुपीज़ ट्वेल्व, यानी टेन रुपीज़ का शेयर है उसको ट्वेल्व रुपीज़ में, अ, सेल किया गया है, तो two rupees will be treated as, two rupees को हम क्या ट्रीट करेंगे, प्रीमियम, डिस्काउंट, रिबेट या नन ऑफ द अबव। तो ऐसे अमाउंट को हम प्रीमियम में डालते हैं, option A is correct. When the company act was enacted, companies act कब इनैक्ट हुआ था? ये हुआ था 1956 में इनैक्ट, तो option C is correct. Next question है how the payment to landlord is calculated. जो पेमेंट लैंडलॉर्ड को कैलकुले-, अ, दी जाती है कैसे कैलकुलेट की जाती है? Royalty minus minimum rent, minimum rent minus royalty, minimum rent minus short working recouped, या रॉयल्टी और minimum rent whichever is more plus ये शॉर्ट वर्किंग रिकूप्ड। तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है minimum rent is determined by which of the following. Minimum rent कैसे डिटरमाइन किया जाता है? टाइम और एरिया दोनों के बेसिस पे, तो ऑप्शन सी करेक्ट है। The balance of short working is shown in, जो शॉर्ट वर्किंग का बैलेंस होता है उसको कहाँ पे शो किया जाता है? Debit side of profit and loss account, credit side of profit and loss account, asset side of balance sheet. तो उसको असेट साइड में शो किया जाता है। Option C is correct. Which of the following value is highest, इनमें से कौन सी वैल्यू हाईएस्ट होती है? Cash price, hire purchase price, interest या डेप्रिसिएशन। कैश प्राइस कम होता है, हायर परचेज उससे हाई होता है, और इंटरेस्ट तो कैश प्राइस पे लगता है, यानी कि जो उसका प्राइस है उस पर इंटरेस्ट ऐड होता है, तो ये ऑब्वियसली कम होगा, और डेप्रिसिएशन तो जो घटता है वो होता है, तो ऑप्शन बी इसका हायर परचेज सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है if purchaser does not pay the instalments the seller, अगर परचेजर अपनी इंस्टॉलमेंट्स नहीं पे करता है तो सेलर क्या कर सकता है? Can file suit on purchaser, can get back his commodity, can get compensation for the purchaser या ऑल ऑफ द अबव। तो अपने कमोडिटी को वापस ले सकता है। Option B is correct. When does, next question is when does purchaser get ownership in hire purchase system. Hire purchase system में जो ओनर है जिसने, अ, परचेज किया है, परचेजर है, उसको ओनरशिप कब मिलती है? तो उसको ओनरशिप मिलती है जब वो फाइनल इंस्टॉलमेंट पे कर देता है, तो option C is correct. Next question है which capital could be shown in memorandum of association. Memorandum of association में कौन सी कैपिटल को शो किया जाता है? Issue capital, called up capital, authorised capital या पेड अप कैपिटल। तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में अथोराइज्ड कैपिटल को शो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in India one rupee note is issued by. India में वन रुपी नोट कौन इशू करता है? Reserve bank, state bank, finance ministry of government of India, none of the above. तो इसमें option C finance ministry of government of India correct है। नेक्स्ट है which of the following class is badly affected by inflation. इसमें से कौन सी क्लास है जो इन्फ्लेशन की वजह से सबसे ज़्यादा इफेक्टेड होती है? Higher class, lower class, investors या डेटर्स। ये डेटर है।
तो लोअर क्लास जो होती है, डॉक्टर्स है, sorry doctors, lower class, lower class सबसे ज़्यादा इफेक्टेड होती है। Option B is correct. Next है NABARD was established on, NABARD कब एस्टैब्लिश हुआ था? तो नाबार्ड एस्टैब्लिश हुआ था 12 जुलाई 1982। Option C is correct. अगला क्वेश्चन है headquarter of Reserve Bank of India is situated in. Reserve Bank of India का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो मुंबई में है। Option B is correct. Next question देख लेते हैं। Under instalment payment system asset account is debited with cash price of assets and dash is debited with total, total amount of interest in the books of buyer. कौन से अमाउंट को डेबिट किया जाता है? इंटरेस्ट के अमाउंट से, तो इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट को डेबिट किया जाता है। Option B is correct. Next question है statistics implies only data, only statistical methods, both the above या नन ऑफ these. तो इसमें दोनों ही चीज़ें होती हैं, डाटा भी होता है, स्टैटिस्टिकल मेथड भी होते हैं, तो option C is correct. Next question है स्टैटिस्टिक्स स्टडीज। स्टैटिस्टिक्स क्या स्टडी करता है? न्यूमेरिकल फैक्ट, क्वालिटेटिव फैक्ट या बोथ या नन ऑफ द अबव। तो स्टैटिस्टिक्स न्यूमेरिकल और क्वालिटेटिव फैक्ट्स दोनों को ही स्टडी करता है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the word statistics is used in the form of. Statistics के वर्ड को कैसे यूज किया जाता है? सिंगुलर ओनली, प्लूरल ओनली या बोथ ऑफ द अबव या नन ऑफ द अबव। तो इसको सिंगुलर और प्लूरल दोनों ही फॉर्म्स में यूज किया जाता है। Option C is correct. Statistics may rightly be called a science of averages. This definition is given by. ये डेफिनेशन किसने दी है? तो ये डेफिनेशन दी है बाउले ने। Option A is correct. Next question है data originally collected for an investigation are known as. जिस भी डाटा को ओरिजिनली कलेक्ट किया जाता है उसे कहते हैं प्राइमरी डाटा, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट है data obtained from Economic Times are. Economic Times में से डाटा को ऑब्टेन किया गया है, यानी कि यहाँ पे ऑलरेडी पब्लिश था, तो ये सेकेंडरी डाटा होता है। Option B is correct. Next question है primary data as compare to secondary data are. जो प्राइमरी डाटा होता है जो हम खुद कलेक्ट करते हैं वो सेकेंडरी डाटा जो किसी और जगह पब्लिश्ड है उससे लेस रिलायबल होता है, मोर रिलायबल होता है, इक्वली रिलायबल होता है, नन ऑफ दीज। तो मोर रिलायबल होता है क्योंकि हमने खुद कलेक्ट किया है और हमें उसके बारे में पूरी नॉलेज होती है, तो option B is correct. Next question है the heading of a row in a statistical table is known as. एक स्टैटिस्टिकल टेबल में जो रो की हेडिंग होती है उसे क्या कहते हैं? उसे स्टेप कहते हैं। Option A is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in an exclusive series, exclusive series में both the class limits are considered, दोनों लिमिट्स को कंसिडर किया जाता है। मान लीजिए ये वन टू टेन है, फिर टेन टू ट्वेंटी है, तो इसे बोलते हैं एक्सक्लूसिव सीरीज़। इसमें एक एक लिमिट को छोड़ा जाता है और एक को इंक्लूड किया जाता है। तो इसमें क्या किया जाता है, बोथ को इंक्लूड नहीं करते हैं, अपर लिमिट को एक्सक्लूड किया जाता है। तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट होगा, अपर लिमिट को, यानी कि इसमें ट्वेंटी को कंसिडर नहीं किया जाएगा, नाइनटीन पॉइंट नाइन तक लिए जाएंगे डाटा को। अगला है, when both lower and the upper limits are considered such classes are called. ऐसी लिमिट्स जिसमें अपर और लोअर लिमिट दोनों को कंसिडर किया जाता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं inclusive. Option B is correct. Next question है, the grouping of relating facts into classes is called, इसको क्लासिफिकेशन कहते हैं। थर्टी नाइन का C option is correct. Next question है, one of the measure of central tendency is, इसमें से सेंट्रल टेंडेंसी का मेजर कौन सा है? तो मोड है, मीन मीडियन मोड यही होते हैं। Option A is correct. अगला क्वेश्चन है, the suitable measure of central tendency of average in readymade garment is. Readymade garment में जो सूटेबल मेजर होगा सेंट्रल टेंडेंसी को चेक करने का, तो कौन सा होगा? तो इसमें होगा mode. Option C is correct. How many quartiles can be calculated in a series? एक क्वार्टाइल में कितनी आ, सी, एक सीरीज में कितने क्वार्टाइल्स को कैलकुलेट किया जा सकता है? टू, थ्री या फोर। तो ये क्वार्टाइल ऐसे होता है, इसके फोर पार्ट्स होते हैं, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, तो यहाँ फोर, तो ये क्यू वन हो गया, ये क्यू टू हो गया, ये क्यू थ्री हो गया, तो थ्री कैलकुलेट किए जाते हैं। Option B is correct. Next question है, the mean of fifteen number is fifteen. पंद्रह नंबर हैं, फिफ्टीन नंबर हैं, उनका जो मीन है वो फिफ्टीन ही है। If the two number eighteen and twelve are excluded, उसमें से एटीन एंड ट्वेल्व को निकाल दिया गया, then the mean of the remaining number is, तो जो रिमेनिंग नंबर होंगे उनका मीन क्या होगा? तो पहले तो हम टोटल निकाल लेते हैं, फिफ्टीन नंबर्स हैं, फिफ्टीन मीन है, तो फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन ये होगा टू ट्वेंटी फाइव। अब इसमें से एटीन प्लस ट्वेंटी हम माइनस कर देंगे, eighteen plus twenty, sorry eighteen plus twelve, तो एटीन प्लस ट्वेल्व होते हैं थर्टी, तो जब हम इसमें से थर्टी माइनस करेंगे तो आएगा वन नाइन्टी फाइव। अब वन नाइन्टी फाइव, अब ट्वेल्व टू नंबर जो है इसमें से एक्सक्लूड हो चुके हैं, तो फिफ्टीन में से सिर्फ थर्टीन नंबर्स बचे, तो हम वन नाइन्टी फाइव को डिवाइड कर देंगे थर्टीन से, तो इसका आंसर अगेन फिफ्टीन ही आएगा। तो इसका ऑप्शन जो करेक्ट है वो ऑप्शन सी करेक्ट है। The arithmetic mean of nine, seventeen and ninety one is, arithmetic mean nineteen, seventeen, ninety one का क्या होगा? इसके लिए हमें इनको ऐड करना होगा और ये तीन नंबर हैं वन टू थ्री, तो थ्री से डिवाइड करना होगा। तो जब हम इनको ऐड करेंगे तो टोटल आएगा वन सेवनटीन, फिर जब हम इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा थर्टी नाइन। तो इसमें option D is correct. Next question है, with the help of median and arithmetic mean the formula to derive mode is. Arithmetic और मीडियन, अगर अरिथमेटिक मीन और मीडियन अगर हमारे पास है तो हम मोड को किस फॉर्मूला से निकाल सकते हैं? तो इसके लिए ये वाला ऑप्शन सी करेक्ट होता है, three median two mean minus two mean. Next question है, the geometric mean of two number eight and eighteen are. Eight and eighteen का ज्योमेट्रिक मीन क्या होगा? तो ज्योमेट्रिक मीन निकालने के लिए हम रूट लगाएंगे, एट इंटू एटीन करेंगे तो ये आएगा रूट वन फोर्टी फोर और आंसर आएगा ट्वेल्व। तो option A is correct. Next question है, in the case of unequal size of items, यानी कि जो उसके डाटा हैं वो उसमें बहुत ही ज़्यादा वेरिएशंस हैं, तो ऐसे केस में क्या होगा, कौन सी जो यूनिट है सबसे ज़्यादा होगी? तो इसमें ऑप्शन बी करेक्ट है, बी करेक्ट है, सबसे ज़्यादा होगा मीन, फिर ज्योमेट्रिकल मीन, फिर हार्मोनिक मीन, अरिथमेटिकल मीन सबसे ज़्यादा हाईएस्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for measuring the dispersion the ideal method is. Dispersion को मेजर करने का आइडियल मेथड कौन सा है? Mean deviation, standard deviation, quartile deviation, moving average. तो इसके लिए सबसे जो आइडियल मेथड है standard deviation, option B. Next question है, coefficient of range can be any one of the following. इसमें से कौन सा होगा कोफिशिएंट ऑफ रेंज? तो कोफिशिएंट ऑफ रेंज होता है L minus S upon L plus S, option A is correct. Next question है, if variance is 144 then standard deviation will be. अगर वेरियांस 144 है तो स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होगा? तो स्टैंडर्ड डेविएशन वेरियांस का रूट होता है, तो जब हम 144 का रूट निकालेंगे तो ये आएगा 12, तो इसका भी ऑप्शन ए करेक्ट है। सो नेक्स्ट 50 क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। Thanks for watching.